बुझी शमा भी जल सकती है, तूफानों से कश्ती भी निकल सकती है। हो के मायूस यूँ ना अपने इरादे बदल, तेरी किस्मत कभी भी बदल सकती है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 17 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज की करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियोस मिलती रहे। यदि इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती हो तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए जो भी आपके फ्रेंड्स एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और दोस्तों एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखा करिए। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में हर वर्ष विजय दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों भारत में प्रतिवर्ष विजय दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर को, यानी कि ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको डिटेल में बता दें कि विजय दिवस 16 दिसंबर को 1971 के युद्ध में पाकिस्तान पर भारत की जीत के कारण मनाया जाता है। और दोस्तों इस युद्ध के अंत के बाद तिरानवे हज़ार पाकिस्तानी सेना ने आत्मसमर्पण कर दिया था। आपको बता दें साल 1971 के युद्ध में भारत ने पाकिस्तान को करारी शिकस्त दी थी, जिसके बाद पूर्वी पाकिस्तान आज़ाद हो गया, जो आज बांग्लादेश के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इसलिए भारत में हर वर्ष विजय दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर को, याद रखिएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। 26 जुलाई को, ठीक है, 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस, ठीक है, कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। अब ये कारगिल विजय दिवस के बारे में तो आपको पता ही होगा, इसे 26 जुलाई को मनाया जाता है। और आपको बता दें कारगिल युद्ध लगभग 60 दिनों तक चला था और ये 26 जुलाई को ये समाप्ति अंत हुआ था इसका, ठीक है, और इससे भारत की विजय हुई थी इसमें। इस दिन कारगिल युद्ध में दोस्तों जो शहीद हुए जवानों के सम्मान में ये मनाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, विजय दिवस मनाया जाता है 16 दिसंबर को और कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है 26 जुलाई को। और अगर यहाँ पे बात करें तो 10 दिसंबर की, तो प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो इतने पॉइंट आपको याद रखना है, आपके एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। चलिए फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय यानी रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, बड़ोदरा गुजरात में। देखिए दोस्तों जो भारत के केंद्रीय रेल मंत्री हैं पीयूष गोयल ने 15 दिसंबर 2018 को बड़ोदरा में भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय यानी रेलवे यूनिवर्सिटी राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान देश के लिए समर्पित किया है। दोस्तों आपको बता दें रूस और चाइना के बाद ये दुनिया का तीसरा ऐसा विश्वविद्यालय है। ठीक है, और रेलवे विश्वविद्यालय दोस्तों 5 सितंबर 2018 को अपने परिचालन शुरू किए। तो ये आपको बता दें दोस्तों, यहाँ पे आपको कुछ और क्वेश्चन बता देते हैं जो आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। तो आपको बता दें दोस्तों कि भारत में जो प्रथम यूनिवर्सिटी थी वो थी नालंदा विश्वविद्यालय। भारत में पहली यूनिवर्सिटी नालंदा विश्वविद्यालय।
और भारत की प्रथम ओपन यूनिवर्सिटी यानी मुक्त विश्वविद्यालय, खुला विश्वविद्यालय कौन था? आंध्र प्रदेश मुक्त विश्वविद्यालय। यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है कि भारत में प्रथम रक्षा विश्वविद्यालय कौन सी है? बिनौला में थी रक्षा विश्वविद्यालय, बिनौला गुड़गांव में जो आता है, ये 2013 में हुई थी, ठीक है। तो हाल ही में भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय, रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ शुरू हुआ है? ये हुआ है बड़ोदरा में। इसकी शुरुआत केंद्रीय रेल मंत्री जो वर्तमान है पीयूष गोयल ने की है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है, इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर करें। इस वीडियो में टारगेट है आज का सत्रह हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट दोस्तों प्लीज़ आपको प्यार और सपोर्ट दिखना चाहिए, तो फटाफट वीडियो लाइक कर दीजिए। आपका अगला क्वेश्चन दोस्तों, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण जनवरी 2019 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पुणे में, ठीक है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण जनवरी 2019 में पुणे महाराष्ट्र में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। जनवरी 2019 में पुणे महाराष्ट्र में, तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में पर्यटन परियोजना के लिए 31 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु। देखिए दोस्तों भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक ने तमिलनाडु में एक पर्यटन परियोजना के लिए इकतीस मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यहाँ पे बात हो रही है एशियाई विकास बैंक की, तो एशियाई विकास बैंक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर। एशियाई विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1966 में, उन्नीस सौ छियासठ में एशियाई विकास बैंक की स्थापना हुई थी। अभी हाल ही में रेलवे एग्जाम में पूछा गया था एशियाई विकास बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर, ठीक है, मनीला फिलीपींस में। तो ये आपको याद रखना है। और इसका कार्य क्या है? आर्थिक विकास, गरीबी उन्मूलन, महिला उन्नयन और मानव संसाधन विकास के जो है तो इसको प्रोत्साहित करना, ठीक है। तो ये आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। एशियाई विकास बैंक से रिलेटेड इसका स्थापना और हेडक्वार्टर मुख्यालय, इसका मुख्यालय का है मनीला फिलीपींस में। तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों फटाफट। भारत सरकार ने राष्ट्रीय पेंशन योजना में अपना योगदान टेन परसेंट से बढ़ाकर कितना कर दिया है? कर दिया दोस्तों फोर्टीन परसेंट, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत सरकार ने राष्ट्रीय पेंशन योजना में अपना योगदान टेन परसेंट से बढ़ाकर फोर्टीन परसेंट तक कर दिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किस मंत्रालय ने इको निवास संहिता दो अठारह लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बिजली मंत्रालय, ठीक है, ऑप्शन बी बिजली मंत्रालय, ठीक है। चौदह दिसंबर को विद्युत मंत्रालय ने इको निवास संहिता दो अठारह लॉन्च किया है। वर्तमान में कौन है बिजली मंत्रालय में पावर मिनिस्टर कौन है वर्तमान में? आर के सिंह है, ठीक है, आर के सिंह है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, कृषि कर्मण पुरस्कार दो अठारह के लिए किस राज्य का चयन किया गया? दोस्तों कृषि कर्मण पुरस्कार दो अठारह के लिए ये चयन किया गया झारखंड का, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चावल श्रेणी में दिया गया है झारखंड को, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन याद रखना है, आपका आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
क्वेश्चन नंबर एट्थ है, महिला tennis association coach of the year पुरस्कार के पहले विजेता के रूप में किसे चुना गया है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सस्चा बाजिन, ठीक है, सस्चा बाजिन। देखिए टेनिस कोच सस्चा बाजिन को महिला टेनिस एसोसिएशन के कोच ऑफ द ईयर पुरस्कार के पहले विजेता के रूप में चुना गया है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नाइन्थ है दोस्तों, film and television institute of India society का नया अध्यक्ष, नया चेयरमैन किसे बनाया गया है? दोस्तों film and television institute of India का नया अध्यक्ष बनाया गया है ये बृजेंद्र पाल सिंह को, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। इससे पहले कौन थे? अनुपम खेर थे। Film and television institute of India के इससे पहले अध्यक्ष थे अनुपम खेर, जिन्होंने अपने पास इस्तीफा दे दिया था, तो अब नए अध्यक्ष बन गए हैं बृजेंद्र पाल सिंह। इसकी स्थापना कब हुई दोस्तों? Film and television institute of India की 1960 में हुई थी, ठीक है, 1960 में इसका हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। स्विफ्ट इंडिया ने किससे अपने बोर्ड की नई अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो ये किया दोस्तों अरुंधति भट्टाचार्य को, ठीक है, ऑप्शन सी। स्विफ्ट इंडिया ने पूर्व एसबीआई प्रमुख अरुंधति भट्टाचार्य को अपने बोर्ड की नई अध्यक्ष नियुक्त किया है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र ने किस देश में सुरक्षित, व्यवस्थित और नियमित प्रवासन के लिए वैश्विक समझौता अपनाया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मोरक्को। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र ने 10 दिसंबर को मोरक्को में सुरक्षित, व्यवस्थित और नियमित प्रवासन के लिए वैश्विक समझौता अपनाया है। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, मोरक्को। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सतत जल प्रबंधन पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? तो दोस्तों सतत जल प्रबंधन पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया मोहाली में। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, मोहाली में। क्वेश्चन थर्टीन है, हाल ही में किसने प्रतिष्ठित मिस वर्ल्ड दो अठारह का ताज जीता है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका option D Vanessa Ponce de Leon. ठीक है, मैक्सिको की है ये वेनेसा पोन्स डी लियोन, प्रतिष्ठित मिस वर्ल्ड दो अठारह का ताज जीता है। 2017 का मिस वर्ल्ड खिताब किसने जीता था? तो भारत की जो हरियाणा की मानुषी छिल्लर है, 2017 का मिस वर्ल्ड जीती थी। तो आपको यहाँ पे याद रखना मिस वर्ल्ड दो अठारह का, तो मैक्सिको की है ये वेनेसा पोन्स डी लियोन ने मिस वर्ल्ड दो अठारह खिताब जीत लिया है। भारत की तरफ से पहली बार मिस वर्ल्ड खिताब किसने जीता था? रीता फारिया ने जीता था। ठीक है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, आगामी पूछा जाएगा एग्जाम में, तो याद रखना है मिस वर्ल्ड पहली बार किसने जीता था? रीता फारिया। और अभी हाल का किसने जीता दो अठारह का? वेनेसा पोन्स डी लियोन, जो कि मैक्सिको की हैं। ठीक है, मैक्सिको देश की। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो भारत में चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे वाला पहला राज्य बन गया केरल। ठीक है, अन्य के ऑप्शन डी इसका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है दोस्तों, हाल ही में भारत और किस देश के बीच समुद्री अभ्यास इंद्र नौसेना दो अठारह आयोजित किया गया था? ठीक है दोस्तों, रूस। ठीक है, ऑप्शन सी रूस के साथ। भारतीय नौसेना और रूसी संघ की नौसेना ने 9 से 16 दिसंबर 2018 तक समुद्री अभ्यास इंद्र नौसेना 2018 आयोजित किया है। ठीक है, अब देख ले दोस्तों, लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था एफ टी आई आई यानी film and television institute of India का नया अध्यक्ष इसे बनाया गया है। करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन है बृजेंद्र पाल सिंह। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था, काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते दोस्तों आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन है हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साहित्य के प्रति उत्कृष्ट योगदान के लिए ज्ञानपीठ अवार्ड दो अठारह किसे दिया गया है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार दो अठारह किसे दिया गया? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके आगामी एग्जाम जरूर पूछा जाएगा और साथ ही साथ पूरे डिटेल के साथ। जैसा मैंने दोस्तों लास्ट वीडियो में आपको बताया था, एक एक डिटेल के साथ कब स्थापना हुई थी, इसकी पहली बार किसको मिला था पुरस्कार, वैसे आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। जितना डिटेल में आपको लोग लिखे थे दोस्तों उतना आपको जो है याद रहेगा। ठीक है, आपके आगामी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ठीक है, चलिए दोस्तों तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी दोस्तों, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी कल की वीडियो, तो आप जरूर देख लें। साथ ही यदि वीडियो आपको पसंद आए प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, इस वीडियो को शेयर करें और डेली आप मॉर्निंग में दस मिनट का समय निकाल कर करेन्ट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें मॉर्निंग में। आपके आगामी एग्जाम्स के लिए करेन्ट अफेयर्स का वेटेज बहुत बढ़ गया है, तो आपके आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।